हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब आप सब आप सब बहुत अच्छी होंगे आप में आपके साथ चीजी गार्लिक प्रेट सेंडविच की रेस्पी शेयर करूंगी जो बहुत जादा डिलीशेस है आपने बहुत से सेंडविची ट्राइ के होंगे एक बार इसको ट्राइ करके देखते हैं सेंडविच बनाना इसके लिए मैंनी एक बोल लिया है इसमें 1 टेबल स्पून बटर लेंगे यह लेस्पन या फिर गालिक इसको इस तश्टिके से ग्रेट कर लिया है मैंने एड़ करना इसको बटर के साथ में इस तरीके से अच्छे से मैश करते हुए इसका स्मूथ पेश्ट बना लेंगे इस तरीके से थोड़ा सा पीजा और इगो इसको भी एड़ करना है इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको साइड में रख देंगे सेंड्विच पनाने के लिए मैंने थोड़े से टमेटोस हैं इसको इस तरीके से कट किया है उबला हुआ आलू है इसको पीसिस में कट कर लिया है यह ग्रीन चटनी है थोड़े से यह स्वीट कॉन्स है चॉप्ड अनियन सिम्ला में इसको इस तरीके से कट कर लिया है तब एको बटर से ग्रीज कर लेंगे और ब्रेट स्लाइसे को बेक करना है बहुत ज़्यादा बेक नहीं करेंगे बस हलका सा बेक करेंगे इस तरीके से बेक हो चुकी है, इस स्लाइसेस यह ब्रेड की दो मैंने प्लेइन स्लाइसेस लिए हैं, इनके ऊपर गालिक बेटर का जो मिक्शिर बनाया था, वो प्रेट करना है अच्छे से इसके उपर ये ग्रीन चत्नी इसको इस तरीके से रिख करना है उबले हुए आलू ये अनियन इसको भी इस तरीक अच्छे से रिख कर देंगे चाट मसाला ये कॉन्स इनको भी अच्छे से पूरे में फैला देंगे, यह चीज है, थोड़ा सा ग्रेट कर देंगे, इसके उपर, दूसरी हमने स्लाइस बेक करके रखी थी, उसके उपर यह गालिक बटर का मिक्सर है, जो मैंने अपलाई किया है, इसके उपर थोड़ा सा यह पीजा पास्ता सॉस, इसको भी अच्छे से नजब कर देंगे और स्प्रेट कर देंगे इसके उपर से यह मैंने फिर से गालिक बटर का मिक्सर लगाया अव्य चा他 रिका सोड़ा नहीं लगाना है, फोड़ा सा पीजा पास्ता सॉस इसको भी स्प्रेट करेंगे टमेटोस प्रेट कर देंगे शिम्ला मिर्च पूरी ब्रेट स्लाइस के उपर अच्छी से प्रेट कर देंगे यह ब्लेक सॉल्ट है इसको यह स्प्रिंकल करना है थोड़ा सा ब्लेक पेपर काली मिर्च चीज को ग्रेट करनी है चीज की क्वांटिटी आप अपने कॉर्डिंग रख सकते हैं अगर आपको बहुत जादा चीजी चाहिए तो ज्यादा सी क्वांटिटी में ग्रेट करिए थोड़ा सा पीजा और इगेनो इसको स्प्रेंकल करेंगे चिली फ्लेक्स दूसरी जो प्ले थोड़ा सा पीजा पास्ता सॉस इसको भी स्प्रेट कर लेंगे और इसको पलट के रख देंगे तरीके से और इसको प्रेस कर लेंगे पैन को ग्रीज करना है बटर से और तैयार सेंडविच है इसको इस तरीके से रख के और अच्छी से प्रेस कर देंगे और इसको लो फ्लेम पे 5 मिनट तक कुक करना है 5 मिनट के बाद में देखिए इसको इसके उपर मैं ये बटर अप्लाई कर रहे हूं इससे जो ब्रेड है बहुत अच्छे से सिख जाएगी इस साइड भी और इसको पलट देंगे अच्छे से अच्छे से इसको प्रेस कर देंगे देखिए अच्छे से बेक हो गया है इसको हटा लेंगे इस सेंड़ुच बन के तैयार है आप इसको कट करके इस तरीके से इसे भी सर्फ कर सकते हैं नहीं तो इसके उपर चीज को ग्रेट करके एंड इसके उपर थोड़ा सा पीजा औरीगेनो एंड चिली फ्लेक्स प्रिंकल करके आप सब कर सकते हैं आपकी मर्जी आप जैसे भी सर्फ करना चाहें बहुत ही डिलिशियस सेंड्विच बनता है आप एक बार इसको जरूर ट्राइ करके देखें जो भी आपके एक्स्पीर करें तो आके स्चेर कीजिए